Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Pragati, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज मैं आपके लिए लाई हूं एक यूनिक साड़ी स्टाइल, जिसको पहनकर आप बहुत ही ब्यूटीफुल लगने वाली हैं अगर आप इस साड़ी को ट्राई करते हैं। ये जो पिक्चर्स आप देख रहे हैं ये मेरी साड़ी की कुछ पुरानी पिक्चर्स हैं, जिनको बिल्कुल सिंपल स्टाइल में मैंने कैरी किया था। नॉर्मली हम लोग साड़ी को इसी तरीके से ड्रेप करते हैं, तो आज मैं आपके साथ कुछ यूनिक स्टाइल लेके आई हूँ। देखिए जो आप जो पिक्चर आपके सामने शो हो रही हैं ये यूनिक स्टाइल है, तो आप चाहें तो इसको ट्राई कर सकते हैं। इसी का वीडियो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed.
ये जो साड़ी आप मेरी देख रहे हैं ये मेरी जॉर्जेट की साड़ी है और इसके लिए मैंने इसी को सिलेक्ट किया है, इस साड़ी को। तो इसके लिए हम सबसे पहले एक नॉट नॉट बना लेंगे, जो मैं आपको बताती हूँ। इसमें मैंने नॉट ऑलरेडी बना लिया था, यानी कि कॉर्नर पे एक गांठ लगा लेंगे। और जो साड़ी की एक बेसिक टकिंग होती है, जो एक सर्कल होता है, वो हम उसको कंप्लीट कर लेंगे, जो जो कि मैं आपको हर वीडियो में बताती हूँ। एक बेसिक टकिंग हम लोग कंप्लीट कर लेंगे, इसको अच्छे से टक कर लेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे मेरे आगे आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। साड़ी की जो फ्रंट की प्लीट्स होती है वो हम बाद में बनाएंगे, उससे पहले हम पल्लू को मेज़र कर लेंगे। जैसा कि मैं आपको हर वीडियो में बताती हूँ, अगर हम अपने पल्लू का मेज़र पहले से कर लेंगे, जब हम साड़ी को सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेते हैं तो उसको हमको बार बार खोलना नहीं पड़ता है, इसलिए मैं थोड़ा जो पल्लू का वो आइडिया है वो मैं आपको दे देती हूँ। इस तरीके से हम आपकी स्टार्टिंग का जो पल्लू है वो बनाएंगे, तो उतना हम मेज़र कर लेंगे। उसके बाद बाकी पल्लू को हम वैसे ही रख रखेंगे और साड़ी को यहाँ पर थोड़ा सा टक करके हम आगे की जो फ्रंट की प्लीट्स होती हैं उसको बना लेंगे। प्लीट्स को बनाने से पहले मैं आपको एक यूनिक टिप्स दे देती हूँ, जिससे कि हमारा साइड का लुक काफ़ी अच्छा आएगा। आप तो इस तरीके से दो या तीन प्लीट्स बनाकर यहाँ पर सेफ्टी पिन से सिक्योर कर सकते हैं, या फिर इसका एक दूसरा तरीका भी है, जैसे कि मैं आपको इसमें सेकंड तरीका आपको बता रही हूँ। ये देखिए, इस तरीके से दो या तीन प्लीट्स बना के उसको आप साइड में सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, मैं अभी इसको सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लूँगी। तो इससे जो हमारा कमर वाला जो साइड का पार्ट है वो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है, उसका लुक काफ़ी अच्छा आता है। सेफ्टी पिन से सिक्योर करने के बाद अब हम आगे की प्लीट्स को रेडी कर लेते हैं। अगर आप इस साड़ी स्टाइल को ट्राई करते हैं तो उसके लिए आप जॉर्जेट फैब्रिक की साड़ी लें या फिर नेट की साड़ी लें या फिर आप सॉफ्ट फैब्रिक की जो साड़ी होती हैं उसी को लें। मैंने जब इस साड़ी लुक को ट्राई किया था तो मैंने एक मिस्टेक की थी, वो मैं आपको वीडियो के एंड में दिखाऊंगी कि मुझसे क्या मिस्टेक हुई थी। तो वो मिस्टेक आप लोगों से ना हो तो इसलिए मैं आपके साथ वो भी शेयर करूँगी। और आप कोशिश कीजिएगा, इसके लिए आप जो पतले बॉर्डर वाली साड़ी होती है वही लें, बहुत ज़्यादा चौड़े बॉर्डर की साड़ी ना लें, उसमें इसका लुक उतना अच्छा नहीं आएगा।
फ्रंट की सारी प्लीट्स को अच्छे से गैदर करने के बाद हम उनको बेली बटन के पास टक कर लेंगे बीचों बीच में। और जैसा कि मैंने आपको हर वीडियो में बताती हूँ अपनी साड़ी के कि जो फ्रंट वाली प्लीट होती है उसको आप थोड़ा बड़ा लेंगे और उसको थोड़ा सा नीचे से लेंगे, क्योंकि जो हमारी फ्रंट की प्लीट है, हम अक्सर आपने देखा होगा वो राइट साइड में भागती है, वो एक जगह से अच्छे से सेट नहीं होती है। तो उसी के लिए मैंने आपको ये टिप्स अपने जो पहले वाले वीडियो में भी बताया है और इसमें भी मैं बता रही हूँ। तो आगे की जो फ्रंट की प्लीट है वो काफ़ी अच्छे से आती है। देखिए इसमें आपको छोटी नहीं लगेगी जो आगे की प्लीट्स है और वो बिल्कुल राइट साइड में भी नहीं भाग रही है। उसके बाद हम आगे की जो फ्रंट की प्लीट्स है उसको अच्छे से सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे। साड़ी की जितनी भी छोटी छोटी टिप्स मैं आपके साथ शेयर करती हूँ उसका सारा क्रेडिट मेरी मॉम को जाता है। ये सारे टिप्स मैंने उन्हीं से सीखे हैं। मेरी शादी से पहले उन्होंने मुझे ये साड़ी कैसे कैरी करना चाहिए वो सिखाया था। अगर आपकी साड़ी में आपकी फ्रंट की प्लीट्स अच्छे से नहीं आएंगी, एकदम गैदर नहीं रहेंगी, तो आपकी साड़ी का लुक बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए हमेशा कोशिश कीजिएगा आपकी फ्रंट की प्लीट्स एकदम बिल्कुल फिनिशिंग से अच्छी होनी चाहिए। तो देखिए फाइनली मेरी प्लीट्स रेडी हो चुकी हैं। इस साड़ी का मेन पार्ट है पल्लू। तो आइए अब हम पल्लू को रेडी कर लेते हैं। इसके लिए अब हम पीछे से अपने पल्लू को आगे की तरफ लाएंगे। उसके बाद जो हमारा पल्लू का कॉर्नर वाला पार्ट है उसको पकड़ के आज हम इन सारी प्लीट्स को बनाएंगे। पल्लू के कॉर्नर वाले पार्ट को पकड़ के अब हम नॉर्मल तरीके से जैसे प्लीट्स गैदर करते हैं एक एक करके वैसे ही गैदर करेंगे और धीरे धीरे अपने आप ऐसी प्लीट्स बनती जाएंगी। ये देखिए जैसे कि मैं कर रही हूँ। और जो इसका जो ऊपर वाला जो पार्ट है उसको हम पीछे शोल्डर पे ले जाएंगे। अगर आपको मेरा ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। और हाँ, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा है। आप मुझे कमेंट करके भी बता सकते हैं आप और कौन सा साड़ी स्टाइल देखना चाहते हैं, वो वीडियो मैं आपके लिए ज़रूर लेके आऊँगी अपने आगे आने वाले वीडियो में। इस साड़ी के लिए जब भी आप पल्लू को बनाएंगे तो उसमें जो फ्रंट में ये जो zig zag वाला डिज़ाइन है वो आना चाहिए। और जब आप कॉर्नर से पकड़ के पल्लू को सेट करेंगे तो ये zig zag वाला डिज़ाइन आपके पल्लू में अपने आप ही आ जाएगा। इस पल्लू को आप दो तरीके से कैरी कर सकते हैं। जैसे कि मैंने अभी ये ब्लैक कलर का पेप्लम टॉप पहना हुआ है, इसमें जो ये साइड का जो पार्ट है इसको आप ऐसे ही छोड़ सकते हैं क्योंकि ये लूज़ ही अच्छा लगेगा। और अगर आप ब्लाउज़ के साथ पेयर करते हैं तो इसको अंदर ऐसे टक करेंगे जो कि आगे दिखाई ना दे, दोनों साइड से बॉर्डर आना चाहिए। अभी मैं आपको ब्लाउज़ के साथ भी इसको टक करके दिखाऊंगी। अभी मैं ये टॉप चेंज करूँगी और ब्लाउज़ के साथ इसको आपको दिखाऊंगी। तो मैंने यहाँ पे ब्लाउज़ को चेंज कर लिया और जो ये पीछे का जो पार्ट हमने रेडी किया था इसको मैं अंदर से टक कर लूँगी। और अब हम फ्रंट की प्लीट्स एक बार मैं आपको फिर से दिखा देती हूँ। वैसे ही सेम पैटर्न में जैसे मैंने आपको दिखाई थी उन, उन्हीं प्लीट्स को वापस से हम रेडी कर लेंगे। तो मुझे यहाँ पर दो दो बार मेहनत करनी पड़ी है।
तो देखिए कमर के पास जो बॉर्डर है, अब हम इसको साड़ी के साथ इस इस तरीके से अंदर सिक्योर कर लेंगे अपने फ्रंट वाले पल्लू के साथ। तो देखिए साइड का जो बॉर्डर है कमर पे, वो भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। सेफ्टी पिन से सिक्योर करने के बाद हमारी साड़ी ये लगभग रेडी हो चुकी है। उसके बाद जस्ट बस मैं आपको एक वेस्ट चेन लगा कर दिखाऊँगी, उससे लुक काफ़ी और अच्छा लगेगा। जैसा कि मैं आपको हर वीडियो में बताती हूँ, अगर आप साड़ी ड्रेप करते हैं या आपको साड़ी पहनना काफ़ी पसंद है तो आप अपने पास एक सिल्वर और गोल्डन कलर की पतली सी वेस्ट चेन आती है, वो ज़रूर रखिए, उससे साड़ी का लुक और भी अच्छा लगता है। तो हमारा ये लुक तो रेडी हो चुका है। अब मैं आपको बताती हूँ मैंने क्या मिस्टेक किया था। इस वीडियो को बनाने के लिए मुझे डबल मेहनत करनी पड़ी है, क्योंकि जो भी हम लुक ट्राई करते हैं ज़रूरी नहीं है कि वो किसी भी साड़ी के ऊपर अच्छा लगे। तो इसलिए मैं अपनी वो मिस्टेक भी आपके साथ शेयर कर रही हूँ ताकि आप वो मिस्टेक ना करें। इसके लिए मैंने पहले ये सिल्क की हैवी साड़ी को चूज़ किया था और इसमें काफ़ी हैवी लुक आ रहा था। काफ़ी अगर आप थोड़े से हेल्दी हैं तो आप इसमें और भी हेल्दी लगेंगे। और जो इसमें जो बॉर्डर है वो काफ़ी चौड़ा है, तो उसमें जो देखो फ्रंट की प्लीट्स हैं वो बिल्कुल भी अलग से खिलकर नहीं आ रही हैं। आप जब भी, भी इस साड़ी के लुक को ट्राई करें तो कोशिश कीजिए आपकी साड़ी में दो ही कलर हों और सिंपल साड़ी हो, ऐसे कलरफुल बॉर्डर और कलरफुल साड़ी ना हो, क्योंकि मेरी साड़ी में दो कलर ऑलरेडी हैं और बॉर्डर भी कलरफुल है, तो इसमें जो आगे की प्लीट्स का लुक है वो बिल्कुल भी शो नहीं हो रहा है। तो आप भी जब भी साड़ी को चूज़ करें तो उसी के स्टाइल के अकॉर्डिंग ही साड़ी को चूज़ करें, कोई भी साड़ी में कोई भी स्टाइल ट्राई ना करें। अपने आगे आने वाली नेक्स्ट वीडियोस में मैं आपके साथ जितने भी साड़ी लुक शेयर करूँगी उसके पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट सारे शेयर करूँगी। जब मैं इस साड़ी को ड्रेप कर रही थी तभी मुझे आइडिया हो गया था इसमें ये लुक अच्छा नहीं लगेगा, फिर भी मैंने फिर आप लोगों के लिए इस लुक को पूरा कंप्लीट किया है जिससे कि मैं आपको दिखा पाऊँ कि अगर आप इस तरह की साड़ी में ये लुक ट्राई करते तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा। तो यार इस वीडियो के लिए एक लाइक तो बनता ही है, क्योंकि मैंने इसके लिए डबल मेहनत की है आप लोगों को दिखाने के लिए। तो आप देखिए दोनों साड़ियों के फाइनल लुक और इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियोज़ मैं आपके लिए लाती रहूँगी। Thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.